हेलो फ्रेंड्स, आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं Nested pcr. इससे पहले मैं real time PCR कंप्लीट करवा चुका हूँ। PCR जो है नॉर्मली मैंने बता दिया है, Reverse Transcriptase PCR भी मैं करवा चुका हूँ और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, अगर किसी ने नहीं पढ़ा है तो पढ़ सकता है, ठीक है। तो Nested pcr है तो उसके अंदर हम देखने जा रहे हैं कि ये कैसे डिफ्रेंशिएट होगा, ठीक है। देखते हैं स्पेसिफिसिटी क्या है इसके अंदर। नॉर्मल PCR के जो स्टेप्स है वो सबको पता है। सबसे पहले क्या डीनेचुरेशन, then एनीलिंग और देन क्या एक्सटेंशन, ठीक है। तो अब ये चीज़ें <clears throat> तो है मतलब सिंपल चीज़ें, उसके बाद में जो चीज़ें आती हैं इम्प्रूव होके कि हाँ कि कैसे अब Nested pcr का जो हम बोल सकते हैं कि इसका यूज़ क्यों किया गया, to increase the specific PCR product, ठीक है, PCR के प्रोडक्ट को स्पेसिफाई करने के लिए या फिर जो इंक्रीज़ करने के लिए स्पेसिफिसिटी या फिर एम्पलीफिकेशन बोल सकते हैं इंक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। तो स्पेसिफिक क्या है, दो सेट मतलब टू सेट्स ऑफ प्राइमर हम यूज़ करते हैं इसके अंदर। First set of primer carry out standard PCR reaction, ठीक है। जैसे ये मेरे पास कोई भी डीएनए है, ठीक है, मेरे को ये वाली टारगेट, टारगेट सीक्वेंस है ये वाली, ठीक है। तो क्या होगा, डीएनए सीक्वेंसिंग करने के बाद में तो प्राइमर के डिजाइनिंग होगी जो नॉर्मली, ठीक है। तो क्या होगा, first set of primer, first set of primer मतलब क्या, जो टारगेट सीक्वेंस है इसको हम बोलते हैं कि आउटर प्राइमर भी बोल देते हैं इसको, ठीक है। आउटर, आउटर क्यों, आउटर क्यों, क्योंकि टारगेट सीक्वेंस जो है इससे जो आउटर साइड है, मतलब जो आउटर साइड है उसके लिए हम स्पेसिफिक प्राइमर डिज़ाइन करते हैं। देखो फॉर एग्जांपल मैं बताने वाला हूँ डीएनए के अंदर, ये मेरे पास डीएनए है, एम्पलीफिकेशन साइट क्या है, मतलब जो टारगेट डीएनए, मतलब इसको मतलब एम्पलीफाई करना है इस डीएनए को, ठीक है, सिर्फ इसको। तो first pair of primer, first pair of primer जो ये वाली साइट है मेरे पास, ये वाली साइट, ठीक है, ये वाली साइट्स, इसके जो आउटर प्राइमर मतलब आउटर साइड जो है प्राइमर यूज़ करना है, आउटर साइड ये वाला, जैसे ये वाली साइट है, ये वाली साइट है, तो फाइव प्राइम टू यहाँ पे थ्री प्राइम, ठीक है। तो ये जो प्राइमर है मतलब इसके आउटर साइड, जो आउटर प्राइमर जिसको बोलते हैं, आउटर साइड प्राइमर डिज़ाइन किया, ठीक है। इसी तरह से ये वाली साइड है, इसके आउटर साइड जो है प्राइमर हम लोगों ने क्या किया, डिज़ाइन, ठीक है, ठीक है। तो प्राइमर डिज़ाइन क्या है, आउटर साइड। तो ये क्या करेगा, पूरे डीएनए को मतलब एम्पलीफाई कर देगा, यहाँ से लेके ये वाला डीएनए, ठीक है, ये वाला डीएनए एम्पलीफाई हो जाए हो जाएगा इसके अंदर, तो PCR प्रोडक्ट मिलेगा मेरे पास, ठीक है। इसके अंदर जो मेरे पास ये PCR प्रोडक्ट, क्योंकि ये फर्स्ट सेट ऑफ प्राइमर के अंदर यही है कि आउटर प्राइमर जो मतलब टारगेटेड सीक्वेंस है उससे मेरे पास क्या है, आउटर जो सीक्वेंस है उसके अकॉर्डिंग प्राइमर डिज़ाइन किए हैं इसके अंदर, ठीक है। ऐसा क्यों किया है, क्योंकि <clears throat> जो स्पेसिफिक प्रोडक्ट है PCR प्रोडक्ट है उसकी मतलब स्पेसिफिसिटी इंक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। तो ये सब कुछ मतलब फर्स्ट डीनेचुरेशन, डीनेचुरेशन के अंदर क्या हुआ, दोनों स्ट्रैंड जो है सेपरेट हो जाएंगे। फिर एनलिंग, मैंने ये इकट्ठा ही बना दिया, एनलिंग स्टेप के अंदर ही मतलब प्राइमर बाइंड होगा इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद में एक्सटेंशन स्टेप के अंदर पूरा डीएनए एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> ये डीनेचुरेशन के अंदर नॉर्मली क्या है, 95 degree Celsius temperature for the 30 minutes, ठीक है। Then एनिलिंग के अंदर क्या होता है कि एनिलिंग के अंदर टेम्परेचर कई बार वेरी करता है, ठीक है। तो नॉर्मली हम लेके चलते हैं कि 60 टू 68 डिग्री सेल्सियस फॉर कितना 90 सेकेंड्स के लिए, ठीक है। Then last जो है एक्सटेंशन, एक्सटेंशन के अंदर क्या होगा, थोड़ा टेम्परेचर इंक्रीज़ कर दिया जाता है एज कंपेरिजन टू एनिलिंग, ठीक है। तो नॉर्मली जो क्या है 72 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हम किसके अंदर, एक्सटेंशन के अंदर रखते हैं फॉर द 1 मिनट, ठीक है। तो ये तो वन सेट मतलब एक प्राइमर के लिए ये एक PCR सेटअप हो गया, ठीक है। अब क्या है दूसरा, अब यहाँ से जो डीएनए मेरे पास मिला है, ये डीएनए को मतलब एम, इसी डीएनए को लेके क्या करेंगे, मतलब एम्प्लीफिकेशन होने वाला है डीएनए का, जो टारगेट जो डीएनए है मेरे पास, ठीक है। तो क्या होगा, second set of primer internal to the first set of primer, मतलब जो first set of primer use किया उसके इंटरनल हम यूज़ करने वाले हैं प्राइमर को, ठीक है। तो दो सेट प्राइमर चीज़ समझ में आ गई। सेकंड प्राइमर क्या होगा, जो internal to the first primer, देखो ये वाला <clears throat> ये वाला था, ये वाला मतलब ये, जैसे ये फुल डीएनए था, ठीक है। यहाँ पे जो एम्प्लीफिकेशन हुआ है, काफ़ी कॉपीज बनी है डीएनए की, ये डीएनए मतलब इसी डीएनए को निकाल के फिर दोबारा PCR के लिए लगाया है, किस किसको मतलब दूसरे PCR प्राइमर के साथ में, ठीक है। तो इसके अंदर सब कुछ एक PCR रिएक्शन के लिए PCR मशीन के अंदर रखती है। तो एक PCR के लिए जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो एक ट्यूब के अंदर रख दिया जाएगा, क्योंकि ये इन विट्रो स्टेप्स है या फिर बोल सकते हैं इन विट्रो प्रोसेस है एक PCR, ठीक है। तो क्या होगा, <clears throat> जैसे ये ये वाला डीएनए था मेरे पास, फर्स्ट स्टेप क्या होगा, डीनेचुरेशन, डीनेचुरेशन दोनों सेपरेट स्ट्रैंड क्या होंगे, दोनों सेपरेट्स हो जाएंगे, ठीक है। दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो गए। अब क्या है, ये वाला डीएनए मतलब अलग हो गया, तो इस डीएनए से मतलब जो पहले जो प्राइमर था इसके इंटरनल प्राइमर डिज़ाइन करना है, मतलब ये वाला, ठीक है, ये वाला डिज़ाइन करना है, ये वाला प्राइमर डिज़ाइन किया, इसी तरह से यहाँ से, ठीक है, जो मतलब ये वाला बनेगा, क्या क्या बनने वाला है, जी जी टी ए सी, मतलब 5 प्राइम टू 3 प्राइम, ये वाला प्राइमर जो है मेरे पास यहाँ पे बनने वाला है। इसी तरह से यहाँ पे जो क्या T A T T C, ठीक है, ये वाला प्राइमर, तो ये क्या है, इंटरनल, इंटरनल प्राइमर। अब क्या है, जो ये आउटसाइड होगा, मेरे को पता है कि, अ, PCR जो, अ, स्पेसिफिसिटी प्रोडक्ट है वो थर्ड साइकिल के अंदर आता है, ठीक है, जो मतलब डीएनए की, अ, जो डिजायर्ड डीएनए एम्प्लीफिकेशन जिसको बोल सकते हैं, ठीक है। अनवांटेड डीएनए तो, अ, फर्स्ट सेकंड साइकिल के अंदर बनेगा, उसके बाद में धीरे धीरे इंक्रीजमेंट होती, होती जाती है उसकी, ठीक है, डिजायर्ड प्रोडक्ट की। अगर ये चीज़ किसी को समझ में नहीं आई कि डिजायर्ड प्रोडक्ट कैसे बन-, बनता है, ठीक है, तो PCR जो है मैंने एक लेक्चर के अंदर अलग से बताया है, उसके अंदर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि PCR एक्चुअल में है क्या और कि, अ, डिजायर्ड प्रोडक्ट किस साइकिल में देगा, ठीक है, वो सब कुछ उसके अंदर मैंने बता रखा है। तो ये मतलब इंटरनल, ठीक है, इंटरनल ये वाली सीक्वेंस। उसी तरह से जो, अ, आगे एक्सटेंशन स्टेप के अंदर क्या होगा, डीएनए पूरा मतलब ये वाला और ये वाला एम्पलीफाई हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा डीएनए क्योंकि टैग पॉलीमरेज यहाँ पे बाइंड में करेगा, ये पूरा डीएनए यहाँ पे इस, इस साइड से ये वाला भी एम्पलीफाई हो जाएगा, ठीक है। तो एक्सटेंशन स्टेप के अंदर ये, ठीक है, तो मतलब डीएनए की एम्पलीफिकेशन ये हमारे पास, अ, आ जाएगी इसके अंदर, ठीक है। तो क्यों यूज़ किया है, क्योंकि स्पेसिफिक, अ, प्रोडक्ट या फिर बोल सकते हैं कि PCR प्रोडक्ट की, अ, स्पेसिफिसिटी इंक्रीज करने के लिए, ठीक है, ऐसा किया गया। अब ड्राबैक क्या है कि <clears throat> क्यों इसको, अ, मतलब बहुत कम यूज़ किया जाता है, क्योंकि देखो काफ़ी सारे मतलब 2 सेट्स ऑफ प्राइमर यूज़ किया जाता है, 2 sets, first set second set, ठीक है। टाइम कंज्यूमिंग, अ, कंज्यूमिंग प्रोसेस है, काफ़ी मतलब, अ, प्राइमर्स भी यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। अ, हाँ स्पेसिफिसिटी है, डिज़ायर्ड प्रोडक्ट मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो और क्या मतलब, अ, टाइम को काफ़ी, क्योंकि टाइम डबल PCR हो गया इसके अंदर मान के चले तो, क्योंकि 2 सेट पहले एक, अ, सिंगल प्राइमर के लिए, इस प्राइमर के लिए, दूसरे सेकंड प्राइमर के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब क्या है, एप्लीकेशंस क्या है, एप्लीकेशन क्या है, to study phylogenetic analysis, then genetic polymorphism, then best choice for the carcinoma, ठीक है, कार्सिनोमा के लिए भी, अ, एक बेस्ट चॉइस है, it is a nested PCR, ठीक है। Then identification of different pathogen, जो वायरल इन्फेक्शन है उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। देन यूज्ड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, used in the study of 16S rRNA and 18S rRNA. These are the <clears throat> 16S rRNA क्या है कि, उम, बैक्टीरियल, अ, जो it is an component of RNA which is present in bacterial ribosome, bacterial ribosome, और 18 S R R N A क्या है, जो आर एन ए का कंपोनेंट है which is present in, uh, eukaryotic ribosomes के अंदर प्रेजेंट होता है। तो इसको मतलब स्टडी करने के लिए इनका, uh, जो इनमें यू सी, uh, यूनिवर्सल प्राइमर का यूज़ किया जाता है। तो बोल सकते हैं कि, uh, Nested pcr का यूज़ इसके अंदर भी है और, uh, एक जो है निक ट्रांसलेशन के अंदर भी, uh, Nested pcr का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो this is the overall process of nested PCR. I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो समझ में आई है लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। Thank you so much.